सो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो आपके मध्य प्रदेश हाईकोर्ट की जो वैकेंसी आई है और जो मध्य प्रदेश सरकार ने जो नियम लागू कर रखा है आपको सैलरी को लेके सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट और नब्बे परसेंट, वो जो मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में भी ये नियम लागू होने वाला है। आज इस वीडियो में सब कुछ बताने वाला हूँ। उससे पहले जो लोग चैनल पर नहीं हुआ है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी जानकारी मिलती रहेगी। तो चलिए आज का वीडियो ही शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मध्य प्रदेश सरकार में यदि आप कोई सी भर्ती में अब मतलब लगते हो तो आपको सत्तर परसेंट एक साल और दूसरी साल अस्सी परसेंट और तीसरी साल नब्बे परसेंट ये जो है आपकी सैलरी में आपको इतना इतना मिलने वाला है। यदि मान लो आप सहायक ग्रेड तीन की पोस्ट पर लगते हो मध्य प्रदेश सरकार में, तो यदि आप उन्नीस सौ पे ग्रेड पर लगते हो, क्योंकि सहायक ग्रेड तीन का जो होता है वो उन्नीस सौ पे ग्रेड होता है, उन्नीस सौ पे ग्रेड पर लगते हो तो आपको लगते से एक साल तक मात्र आपको बारह या तेरह हजार रुपये एक साल तक मिलेंगे। फिर नेक्स्ट ईयर बात करते हैं तो नेक्स्ट ईयर आपको लगभग पंद्रह या साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये मिलेंगे। और फिर नेक्स्ट ईयर मतलब तीसरे साल आपको बात करते हैं तो लगभग आपको सत्रह या अठारह हज़ार रुपये समथिंग मिलेंगे। आपकी जो पूरी सैलरी है वो चार साल बाद मिलना शुरू होगी। ये नियम होता है अस्सी परसेंट, सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट और नब्बे परसेंट वाला जो मध्य प्रदेश सरकार ने लागू कर रखा है अभी भी। यदि आप उन्नीस सौ, अट्ठाईस सौ और छत्तीस सौ पे भी लगते हो तो आपको ये सारा नियम आपको लागू होंगे आपकी भर्ती में। तो, तो बच्चे यही कंफ्यूजन है कि ये जो नियम है क्या मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में भी लागू होगा, तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले तो आपकी जो यदि आप मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में सहायक ग्रेड तीन बनते हो तो आपको उन्नीस सौ पे ग्रेड के हिसाब से सैलरी मिलने वाली है, लगभग बीस या साढ़े बीस हजार रुपये समथिंग। यदि आप स्टेनो टू में सिलेक्ट होते हो तो आपको अट्ठाईस सौ पे ग्रेड के समथिंग मिलने वाली है, उनतीस या तीस हजार रुपये समथिंग। और यदि आप स्टेनो थ्री में लगते हो तो आपको चौबीस सौ पे ग्रेड के समथिंग मिलेगी, मतलब लगभग पच्चीस हजार रुपये समथिंग। तो ये तो आपका सैलरी का जो मैंने आपको स्ट्रक्चर बता दिया है। अब बात करते हैं क्या इसमें भी नियम में लागू होगा सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट, नब्बे परसेंट। तो अभी तक जो है वो मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में ये नियम लागू नहीं है। आपको सैलरी पूरी मिलने वाली है। यदि आप सहायक ग्रेड तीन पे उन्नीस सौ पे लगते हो तो आपको सैलरी समथिंग बीस या साढ़े बीस हजार समथिंग पूरी मिलने वाली है। यदि आप स्टेनो टू पे लगते हो तो सैलरी पूरी मिलेगी, यदि आप स्टेनो थ्री पे लगते हो तो पूरी मिलने वाली है आपको सैलरी। इसमें अभी तक ये नियम लागू नहीं है, ठीक है, क्योंकि मध्य प्रदेश सरकार में तो ये नियम लागू है। यदि आप लगते हो या अभी दो हज़ार बाईस में भी लगोगे तो आपको ऐसे ही मिलेगी सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट और नब्बे परसेंट। तो एक बड़ी बात अच्छी है मध्य प्रदेश हाई कोर्ट की कि यहाँ पर ये नियम लागू नहीं है, तो आप यदि लगोगे तो आपको सैलरी शुरू से ही पूरी मिलने वाली है। तो बेफिक्र रहिए, तैयारी अच्छे से करिए। होप सो यही आपको एक चीज़ समझानी थी, आप समझ गए होंगे। तो तैयारी अच्छे से करिए और जो लोग चैनल पे नहीं आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको ऐसी लेटेस्ट अपडेट ऐसी जानकारी मिलती रहेगी। तो चलिए नए वीडियो मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।